उत्तराखंड विधानसभा का हो सकता है वर्चुअल सत्र। सत्र के हर संभव विकल्प पर विचार विमर्श किया जा रहा है। सत्र आयोजन को लेकर बनाई जा रही है योजना। सभी पहलुओं को देखकर इस बात को लेकर फैसला की जाएगी। 23 सितंबर से होना है विधानसभा का सत्र। तीन दिन के लिए आयोजित होगा विधानसभा सत्र। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, उत्तराखंड विधानसभा का वर्चुअल सत्र हो सकता है। सत्र के हर संभव विकल्प पर लगातार सोच विचार की जा रही है, मीटिंग की जा रही है और ऐसे में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, उत्तराखंड विधानसभा का वर्चुअल सत्र हो सकता है। तो सत्र आयोजन को लेकर बनाई जा रही है योजना, लगातार चर्चा भी की जा रही है। तीन दिन के लिए विधानसभा सत्र का आयोजन होना है। ज्यादा जानकारी के साथ सीधा रुख करते हैं हमारे संवाददाता अजीत काम्बोज का, जो इस वक्त सीधा लाइव हमारे साथ बने हुए हैं। अजीत, लगातार कोशिश की जा रही है, बैठकों का दौर भी जा रहा है। कोरोना काल को देखते हुए उत्तराखंड विधानसभा का हो सकता है वर्चुअल सत्र, क्या कुछ है पूरी डिटेल्स और जानकारी आपके पास?
बिल्कुल पूजा, अगर उत्तराखंड विधानसभा के मानसून सत्र की बात की जाए तो 23 सितंबर से 24-25 तीन दिनों का ये विधानसभा सत्र आहूत होना है, जिसकी बाकायदा अधिसूचना भी जारी कर दी गई है।
जी।
अब सत्र का स्वरूप कैसा होगा इसको लगातार मंथन किया जा रहा है। विधानसभा सचिवालय की लगातार बैठकें चल रही हैं और जिस तरह की जानकारी खुद विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद अग्रवाल ने R9TV के साथ साझा की है कि सभी पहलुओं को बारीकी से देखा जा रहा है। कोरोना संक्रमण जिस तरह से लगातार बढ़ रहा है और उत्तराखंड में तेईस हजार के पार आंकड़े पहुंच चुके हैं, तो ऐसे में अगर विधानसभा का सत्र आयोजित किया जाता है तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कैसे किया जाएगा। अगर राजधानी देहरादून स्थित विधानसभा भवन के विधान भवन मंडप की अगर बात की जाए तो मंडप की स्थिति ऐसी नहीं है कि वहां पर अच्छे से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जा सके। उत्तराखंड विधानसभा में 70 विधायक हैं और 70 को अगर बिठाना होगा तो दो गज की दूरी का जो नियम है उसको सख्ताई से पालन करना होगा। ऐसे में एक विकल्प ये चुना गया है कि पत्रकार दीर्घा और जो दर्शक दीर्घा है उसको भी पूरी तरह से बंद किया जाए और उसको भी विधानसभा के मंडप में ही शामिल किया जाए।
जी।
लेकिन उसको देखने के बाद भी स्थिति पूरी तरह से नियंत्रित होती नजर नहीं आ रही है, जिस तरह का जायजा लगातार लिया जा रहा है। तो अब एक बात निकलकर सामने आई है कि क्या वर्चुअल विधानसभा सत्र आयोजित किया जा सकता है। इसको लेकर तमाम जो नियम कानून है विधानसभा नियमावली में उसका परीक्षण किया जा रहा है। इसके अलावा अगर विधानसभा का वर्चुअल सत्र आयोजित किया जा सकता है तो उसमें किस तरह से वर्चुअल सत्र आयोजित होगा, कितने लोग इससे वर्चुअल माध्यम से जुड़ेंगे और कितने लोग विधान
लेकिन अजीत, एक सवाल ये जरूर आपसे पूछना चाहूंगी कि लगातार बैठकों का तो दौर जारी है, बैठक लगातार हो रहे हैं, बैठक में कोरोना को ध्यान में रखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग की बात करें या जो भी तमाम प्रकार की जो गाइडलाइन जारी की गई है उसको तो लोग फॉलो कर रहे हैं, पर जहां सत्र की बात होती है तो काफी संख्या में लोग भी यहाँ पे जुड़ते हैं, इकट्ठा होते हैं। लेकिन ऐसे में वर्चुअल सत्र का स्वरूप कैसा होगा, क्योंकि वर्चुअल सत्र में क्या कुछ पाबंदी है जिसमें लगाई जाएगी, क्या कुछ रोक लगाई जाएगी, क्योंकि इसका स्वरूप एकदम अन्य तो होगा ही, अलग प्रकार का होगा, तो इसमें क्या कुछ खास बातें होंगी जो देखने वाली बात होंगी अजीत?
बिल्कुल आपने ठीक कहा, अगर वर्चुअल सत्र होता है या मानसून सत्र भी आयोजित किया जाता है तो उसमें कई तरह की पाबंदियां लगाने की बात विधानसभा सचिवालय की तरफ से जारी कर दी गई है, जिसमें साफ तौर पर जो स्टाफ होगा वो लिमिटेड होगा, केवल उन्हीं लोगों को सत्र में बुलाया जाएगा जो लोग बेहद ही जरूरी होंगे।
जी।
विधायकों के साथ जो भी अलग से चलते हैं, चाहे उनके गनर हो चाहे स्टाफ हो, उनको प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी।
जी।
केवल विधानसभा में विधायक ही प्रवेश कर पाएगा। इसके अलावा अगर मीडिया की बात की जाए तो मीडिया के लिए भी एक स्थान नियुक्त किया जाएगा कि मीडिया केवल वहां पर रहेगा। इसके अलावा जो तमाम अन्य लोग आते हैं, चाहे दर्शकों की बात हो चाहे अन्य स्टाफ की बात हो, सभी के लिए यहाँ पर इस बार पाबंदी लगाने की बात निकलकर सामने आ रही है। एक बात और मैं आपको बताना चाहूंगा, जो पिछला एक दिन का सत्र हुआ था विधानसभा देहरादून में, वो केवल एक दिवसीय सत्र यहाँ पर आयोजित किया गया था और कोरोना काल को देखते हुए सत्र आयोजित किया गया था, बेहद ही सूक्ष्म था, उसमें तमाम तरह की व्यवस्थाएं यहाँ पर विधानसभा की तरफ से बनाई गई थी।
जी। हम्म।
तो उन्हीं का अनुसरण करते हुए इस बार के मानसून सत्र में थोड़ा और व्यापक स्तर पर यहाँ पर व्यवस्थाएं बनाई जा सकती हैं। फिलहाल अभी केवल बैठकें चल रही हैं कि सत्र किस तरह से आयोजित किया जाएगा, क्या स्थलीय जो अभी।
जी बिल्कुल, तो अजीत माना जाए कि नए स्वरूप के साथ इस सत्र का आयोजन होगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।